अब बात अम्रित्सर से लेकर अफगानिस्तान की सीमाउ तक फैले पंजाब में मनाई जाने वाले वैसाकी के त्योहार की खुशियों और सम्रधी का ये त्योहार का आधार फसलों के पकने और कटने की किसानों की खुशियों से जड़ा हुआ है पर साल की तरहें इस साल भी बैसाकी के उपलक्ष में विशाल नगर कीरतन नकोदर की मोहला गुरु नानक पुरा के श्री गुर्दवारा अर्जन देव जी से सजाय गया इस नगर कीरतन की अगवाई पांच प्यारों वह गरुगरन साहिब जी के तरफ से की गई यह नगर कीरतन गतका पाटी एवं बैंड बाजों से सजाय गया था इस नगर कीरतन का नकोदर के हर इलाके में फूलों की वर्षा कर स्वागत किया गया इस नगर कीरतन में नकोदर के गणमान व्यक्ति हाजर हुए श्री आननपुर साहिब में बैसाखी के चलते संगतों में खूब चेहल पहल देखने को मिली वही संगत पवित्र सरूवर में इस नान करने के बाद अम्रित चक रही थे इस श्री आननपुर साहिब में देश विडेश किष्ण धालू भी बैसाखी का त्योहार मनाने के लिए पहुँचे थे हम आपको बिता दें कि गेउ की फसल के पकने की खुशी में बैसाखी का यह त्योहार मनाया जाता है और दूसरी तरफ यह त्योहार खालसा पंथ की स्थापना की खुशी में भी मनाया जाता है इस दिन 1699 में दसवे बाच्चाही गुरू शी गोबिन सिंग जी ने खालसा पंत की स्थापना की थी शी गुरू गोबिन सिंग जी ने पंच प्यारों को अमरित चका कर सिह बनाया था वो खुद भी अमरित चक कर गोबिन राय से गोबिन सिंग बने थी इस तरहें 13 अप्रेल 1699 को श्री केसरगर साही बाननपूर में दसवे गुरू गोविन सिंग जी ने खालसा पंस की स्थापना कर अत्या चार को समाप्त किया था संगत इस्तिहार को सामोईक जन दिवस के रूप पे भी मनाती है हमारी इस कास पेशकर्श में फिलाल इतना ही दीजे इजाज़त नमशकर